आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं फेस रिकग्निशन अटेंडेंस प्रोजेक्ट के बारे में, जहाँ पे मैंने एक फेस रिकग्निशन के थ्रू यहाँ पे अटेंडेंस को मैनेज किया है। ये प्रोजेक्ट जो है जेंगो में बन बना हुआ है और इसमें जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज हुई है जेंगो के साथ पाइथन यूज होता और हमने फ्रंट एंड के लिए यूज़ किया है H T M L, C S S, Bootstrap, JavaScript और जे क्वेरी वगैरह। और इसका जो मॉडल है वो फेस रिकग्निशन मॉडल है जो कि पाइथन का प्री बिल्ट मॉडल है। इसको हमने इंस्टॉल किया अपने इन्वायरमेंट में। तो आप ये इसका ओवरव्यू देख सकते हैं फर्स्ट पेज का, होम पेज पे, जैसे कि ये स्लाइडर लगा हुआ है, इस पर लिखा हुआ है face recognition attendance, speeding up face recognition. मैं आपको दिखा दूं कि इसमें कौन-कौन से इन्वायरमेंट, हमारे इन्वायरमेंट में कौन-कौन से पैकेज और लाइब्रेरी वगैरह यूज़ हुए। तो हम अपने रिक्वायरमेंट डॉट टी एक्स टी को आपको शो करेंगे। रिक्वायरमेंट डॉट टी एक्स टी में ये सारी चीज़ें लिखी हुई है कि ये Qlik, C make, Clerma, Django, Django Jasmine, SQLite three और ये फेस रिकग्निशन। अगर आप देखेंगे तो फेस रिकग्निशन का ये वर्जन यूज़ किया हमने, फेस रिकग्निशन मॉडल का ये वर्जन यूज़ किया। नमपाई, OpenCV, पांडास, पिलो, ये सब का यूज़ करके हमने ये प्रोजेक्ट को क्रिएट किया है। तो आपको भी अगर जब ये रन करेंगे तो सबसे पहले आपको अपने इन्वायरमेंट में ये सारी अपने ये रिक्वायरमेंट डॉट टी एक्स टी को रन करना होगा, तो ये आपके इन्वायरमेंट में इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद ही आप ये प्रोजेक्ट को रन कर पाएंगे। मैं आपको दिखाता चलूँ कि ये वर्क, इसकी वर्किंग कैसे काम करती है। देखेंगे सबसे पहले ये होम का पेज है, जहाँ पे बस ये स्टैटिक पेज अब हमने शो किया है। आपको अबाउट पे लेके चले तो ये भी एक स्टैटिक पेज है जहाँ पे हमने इमेज वगैरह डाल दिया है। कॉन्टैक्ट पे ले चले तो ये भी बस एक स्टैटिक पेज है। उसके बाद साइन अप बटन है, आप यहाँ से साइन अप कर सकते। तो उसके लिए आपको जो इमेज देंगे वही इमेज से वो आ, आपको ढूंढ पाएगा कि आप आपके इमेज से वो क्लासीफाई करेगा आपको अटेंडेंस के टाइम में कि आपकी जो इमेज आपने अपलोड किया था रजिस्ट्रेशन के समय में वो मैच कर रहा कि नहीं कर रहा। तो मैं आपको दिखा दूंगा, मेरे पास ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, उसमें मेरा इमेज डला हुआ है और वो मेरे इमेज से मैच करके मेरा अटेंडेंस को मार्क करेगा। साइन इन पे जाके आप साइन इन कर सकते हैं, अपना ईमेल और पासवर्ड जो आप रजिस्ट्रेशन के टाइम में क्रिएट किए थे वो डाल के आप साइन इन कर सकते हैं। और एडमिन के थ्रू आप सारे यूजर्स के डेटा को चेक कर सकते हैं जिसने जिसने अटेंडेंस दिया है। एक बार अगर अटेंडेंस एक दिन का लग जाता तो ऑलरेडी मार्क शो करता है, उसके बाद वो अटेंडेंस नहीं लगा सकता। बट अगर किसी अननोन पर्सन का फेस आ गया तो वो एक एरर शो करता है अननोन पर्सन, और वो डेटाबेस में भी स्टोर होता है कि इसने कितने बार अननोन पर्सन के लिए अटेंडेंस को ट्राई किया था। ठीक है, तो मैं सबसे पहले आपको साइन इन करता हूँ एक यूज़र के थ्रू, जैसे कि N N A B C dot in है।
और साइन इन करके ये लॉगिन सक्सेसफुल हो गया। मैं आपको सबसे पहले ये दिखाऊंगा कि इसमें मैंने इमेज कौन सा यूज़ किया था। तो ये हमारी प्रोफाइल है जहाँ पे फर्स्ट नेम लास्ट नेम वगैरह ये सब लिखा हुआ है। आप देखेंगे यहाँ पे मेरा ये इमेज यूज़ हुआ था, जो कि ये मैं नहीं हूँ, ये किसी और की इमेज है। तो अगर मैं अटेंडेंस पे जाऊँगा और अटेंडेंस मार्क करूँगा तो ये अननोन पर्सन शो करेगा। ठीक है, आप देखेंगे मार्क your attendance के लिए जैसे ही आप अटेंडेंस वाले सेक्शन में आते हैं तो आपको एक लिंक दिखेगा यहाँ पे मार्क your attendance. जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो ये हमारे पूरे लिखे गए प्रोग्रामिंग को रन करेगा, उसके अकॉर्डिंग हमारी एक पिक्चर क्लिक करेगा, कैमरा ओपन करेगा और पिक्चर क्लिक करने के बाद वो गेट करेगा कि जिसका ये लॉगिन है वो वही मार्क अटेंडेंस कर रहा है या कोई और कर रहा है। अगर कोई और कर रहा है तो अननोन पर्सन का एरर आएगा। मैं आपको ये भी दिखा दूँ कि इसका कोड कैसे लिखा हुआ है। तो ये मेरे अटेंडेंस ऐप में प्रेडिक्ट डॉट पी वाई के नाम से है। इसमें देखेंगे आप कोड को, तो हमने फेस रिकग्निशन को यहाँ पे इंपोर्ट किया है। आप देख सकते हैं इमेज को लोड करवाते हैं यहाँ से, इनकोड करते इमेज को, फिर हम चेक करते हैं कि फाइल एग्जिस्ट करता है या कि नहीं। फिर open camera and take picture, open होता है कैमरा और पिक्चर लेता है। उसके बाद इस पिक्चर को हम रिकॉग्नाइज करते हैं फेसेस से कि वो मैच कर रहा है कि नहीं जो डेटाबेस में पड़ा हुआ, इस तरह से। उसके बाद हम आउटपुट दे देते। तो ये पूरा प्रेडिक्ट डॉट पी वाई में हमने लिखा है कि किस तरह से कैमरा ओपन करना है, इमेज लोड करना है, इनकोड करना है फेसेस को, ये सारी कोडिंग को मैं आपको, तो मैं यहाँ पे लिंक पे क्लिक कर रहा हूँ मार्क your attendance. आप देखेंगे ये लोड हो रहा है, ये कोड को रन करने के लिए जा रहा है, वो कोड रन हो रही है और यहाँ पे कैमरा ओपन हो रहा, ये कैमरा भी ओपन हो गया और आप देखेंगे लिख दिया अननोन पर्सन अटेंडेंस अनसक्सेसफुल, है ना, और ये अननोन पर्सन का एक एरर दे दिया क्योंकि मैंने आपको दिखाया कि ये इमेज किसी और की थी जिसके वजह से ये अननोन पर्सन आया। अभी मैं अपने भी लिंक पे चलूँगा, उससे पहले मैं बता दूं कि ये आज का डेट जो भी है ट्वेंटी सिक्स थ्री, तो इस दिन से ये एक रिपोर्ट भी तैयार करेगा। रिपोर्ट पे हम जाके देखेंगे लास्ट में, तो यहाँ देखेंगे March twenty six twenty twenty three और इतने टाइम पे ये अननोन पर्सन वाला एक इमेज हुआ। तो ये सक्सेसफुल नहीं हुआ जिसकी वजह से अभी भी अटेंडेंस मार्क करने का ऑप्शन दे रहा है। ठीक है, तो ये पूरा था। यहाँ से रिपोर्ट आप देख सकते हैं, मैंने अपने क्लिक कर दिया था। चेंज पासवर्ड का ऑप्शन है, लॉग आउट करके, और यहाँ से आप प्रोफाइल चेक कर सकते हैं। अब मैं लॉग आउट कर देता हूँ और मैं अपने लॉगिन वाले यूज़र से लॉगिन करता हूँ जहाँ पे मेरी इमेज डली हुई है। तो हमने यहाँ पे लॉगिन किया और जो मेरा यूज़र नेम है वो है A A at the rate A B C dot in और इसके थ्रू हम इंटर कर रहे हैं। मैं आपको प्रोफाइल शो करता हूँ कि यहाँ पे मेरा इमेज अपलोडेड है। आप देखेंगे ये इमेज हमारा इमेज है। और अब हम अटेंडेंस पे चलेंगे और मार्क your attendance पे क्लिक करेंगे तो ये अगर हमारे फेस से मैच कर गया तो ये दिखाएगा two days attendance mark already mark. ठीक है, जैसे ही मैंने यहाँ पे क्लिक किया, वापस से ये रिलोड हो रहा है, वो कोड को रन करेगा, हमारे फेस को इनकोड करेगा, फिर फेस को मैच करेगा, कंपेयर करेगा। अगर सक्सेसफुल रिजल्ट आया तो फिर वो यहाँ पे रिटर्न करेगा। आप देखेंगे अटेंडेंस मार्क सक्सेसफुली दिखा रहा और ये दिखा दिया two days attendance already marked. तो अब हमारा टू डेज अटेंडेंस मार्क्ड हो गया, तो हम दोबारा अटेंडेंस मार्क नहीं कर सकते। फिर आप देखेंगे चेक अटेंडेंस रिपोर्ट का एक यहाँ पे लिंक आ गया, आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अटेंडेंस को चेक करने के लिए दे दिया कि आप देखेंगे सेम डेट में यहाँ पे सक्सेसफुल हो गया। और जैसे ही सक्सेसफुल हुआ आप अटेंडेंस पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे लिंक शो नहीं करेगा। तो इस तरह से हमारा प्रोफाइल है। मैं लॉग आउट करके आपको एडमिन भी शो कर देता हूँ कि एडमिन वाले यूज़र में क्या वर्किंग है। एडमिन में आपको यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है। मैंने यूज़र नेम पासवर्ड डाल दिया और ये लॉगिन सक्सेसफुल। आप देखेंगे यूज़र वाले सेक्शन में आप सारे यूज़र को चेक कर सकते हैं, उसके डिटेल को देख सकते हैं, आप डिलीट कर सकते हैं, अटेंडेंस से अटेंडेंस मार्क कर सकते हैं, चाहे तो ये लिंक ऑफ भी कर सकते हैं एडमिन के लिए। फिर रिपोर्ट में आप जाके देख सकते हैं कि सबके रिपोर्ट्स आ रहे हैं अलग-अलग यूजर्स के, जब जब वो अटेंडेंस के लिए ट्राई किया, ठीक है। तो और पासवर्ड वाले सेक्शन में एडमिन भी पासवर्ड चेंज कर सकता और इसमें एडमिन की प्रोफाइल हम शो नहीं करते। तो इस तरह से आ, मैंने आपको शो कर दिया। तो आज का यही प्रोजेक्ट था हमारा फेस रिकग्निशन अटेंडेंस, जहाँ पे हम फेस को रिकॉग्नाइज करते और अटेंडेंस के लिए मार्क कर देते। ये जो मॉडल है ये प्रीबिल्ट मॉडल है पाइथन का, हमने उसे यूज़ करके इस पूरे प्रोजेक्ट को क्रिएट किया है। अगर आपको सोर्स कोड चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए, हमसे कम्युनिकेट कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep exploring. Thanks for watching.